फ्रेंड्स कैसे हो आप लोग? तो फ्रेंड्स देखिए, मैक्सिमम लोग ही एसबीआई का बैंक अकाउंट यूज करते हैं और बहुत सारे लोगों का बैंक अकाउंट में नॉमिनी ऐड नहीं रहता है। तो फ्रेंड्स देखिए, फैसिलिटीज आ चुका है कि आप खुद से ही नॉमिनी ऐड कर सकते हो। तो फ्रेंड्स देखिए, अगर आपका बैंक अकाउंट है एसबीआई का तो आप एक बार चेक कर लीजिए कि नॉमिनी है या नहीं। अगर नॉमिनी है तो चेक करके आप छोड़ दीजिए, अगर नॉमिनी नहीं है या पहले भी है लेकिन आपको चेंज करना है उस नॉमिनी को, या नॉमिनी नहीं था फिर आपको नया नॉमिनी का नाम ऐड करना है, तो आप कैसे कर सकते हो इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। तो फ्रेंड्स चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि फ्यूचर में जो भी वीडियो अपलोड करो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो की स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स आपको प्रोसेस करने के लिए योनो SBI एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। तो ओपन करने के बाद फिर आपका जो एम पिन है, एम पिन एंटर कर दीजिए। एंटर करके फिर आप लॉगिन कर लीजिए। तो लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। तो इसमें जो ऑप्शन है अकाउंट्स का, तो अकाउंट्स का ऑप्शन में आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद इस टाइप से शो हो जाएगा। फिर आपको माय बैलेंस ऑप्शन शो होगा और इसमें जो देखिए आपका बैलेंस शो हो रहा है, इसमें आपको जस्ट एक क्लिक कर देना है। तो टिक करने के बाद इस टाइप से शो हो जाएगा। आप देख सकते हो आपका फुल डिटेल्स दिखाएगा। अगर लोन वगैरह है इसमें आपको शो हो जाएगा। फिर आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा, देखिए व्यू नॉमिनी डिटेल्स, तो इस ऑप्शन में ही आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करते ही आपको इस टाइप से शो हो जाएगा और जो भी एग्जिस्टिंग नॉमिनी है उसका उनका डिटेल्स इधर शो हो जाएगा। आप देख सकते हो जो भी है आपने ऐड करके अगर रखा है उनका डिटेल्स इधर शो हो जाएगा। और इस व्यक्ति को अगर मतलब चेंज करके आप दूसरा नॉमिनी रखना चाहते हो तो भी कर सकते हो, या आपका अकाउंट में किसी भी नॉमिनी को अभी तक ऐड नहीं किया गया है, आप न्यू नॉमिनी ऐड करना चाहते हो तो भी आप कर सकते हो। तो फ्रेंड्स देखिए इधर आपको ऑप्शन मिलेगा एडिट का, तो एडिट का ऑप्शन में आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इस टाइप से शो हो जाएगा। तो इसमें देखिए जो भी व्यक्ति को आप नॉमिनी बनाना चाहते हो, आपका वाइफ हो या फादर हो या मदर हो, मतलब जिनको भी आप नॉमिनी बनाना चाहते हो उनका नाम इधर एंटर कर देंगे। फिर उनका रिलेशन यानी आपके साथ उनका रिलेशन क्या है, mother, father, wife, husband, daughter, son, मतलब जो भी है आप उस हिसाब से आपको इधर से सिलेक्ट कर लेना है। तो सिलेक्ट करने के बाद फिर आपको देखिए इधर डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करना है नॉमिनी का। तो इधर से आप डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लीजिए, पहले ईयर, फिर आपको मंथ, फिर आपको डेट सेलेक्ट करना है। तो डेट सेलेक्ट करने के बाद फिर आपको नॉमिनी का जो एड्रेस इधर आपको टाइप करना है। तो एड्रेस वन, एड्रेस टू दोनों में ही आपको एड्रेस फिल करना है। तो फिल करने के बाद आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा कन्फर्म का, तो इस ऑप्शन में आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद फिर इस टाइप से आएगा, ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद आपका जो रजिस्टर मोबाइल नंबर है उसमें एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को इधर एंटर कर देना। एंटर करके फिर आपको सबमिट कर देना है। तो फ्रेंड्स देखिए इधर आपको एक नंबर शो होगा। तो अगर ये नंबर आपका रजिस्टर नहीं है कोई भी बात नहीं है, मेरा भी ये जो नंबर शो हो रहा है रजिस्टर नहीं है, शायद पहले हुआ होगा पता नहीं मुझे, ये नंबर तो मेरा नहीं था, लेकिन जो ओटीपी आएगा आपका ही जो मोबाइल नंबर है, जो रजिस्टर मोबाइल नंबर है, उसी में ही ओटीपी आएगा। तो इसमें जो ओटीपी का जगह है इसमें आपको ओटीपी एंटर कर देना है। एंटर करके फिर आपको सबमिट कर देना है। तो सबमिट करते ही कंफर्म हो जाएगा और आपका जो नॉमिनी है nominee add हो जाएगा। तो इस तरीके से आप घर बैठे ही आपका मोबाइल से ही आप एक nominee add कर सकते हो आपका बैंक अकाउंट के साथ। ये बहुत ही कंपलसरी है, अभी आपको करना ही करना है। अगर आपको बाई चांस कुछ हो जाता है, जो नॉमिनी है वो आपका बैंक अकाउंट का जो भी पैसा रहेगा वो विड्रॉ वगैरह कर सकते हैं या वो पैसा ले सकते हैं। इस वजह से आपको nominee add करना ही करना है, अभी तो आपको करना ही होगा, कंपलसरी हो चुका है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। फिर मिलेंगे और एक न्यू वीडियो के साथ। Thank you.